करनाल में सीम मनोहलाल ने कॉंग्रस पर निशाना साधा, उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि बगया सोचे समझे ही प्रलोभन पत्र जारी कर दिया क्या, ये हाकिकत में हो ही नहीं सकता, इसलिए कॉंग्रस से बचकर रहना और पब्लिक को जागरुक करे, सीम ने कहा कि वो शचार को रोकने के लिए घेराबंदी करनी पड़ती है, हम दावा नहीं करते हैं कि गलत काम बंद हो गए हैं, लेकिन जनता के सहीयोग से उनको रोक देंगे करनाल पिदान स्वा से जो कि मैं चुनाव लड़ रहा हूँ, जो स्वाभावी के मुझे अपने जो यहां के मद्दाता है, उन से बीच मीच में मिलने का जो अफसर मिलता है, उसका मैं उक्यों करता हूँ, आज शेहर की बहुत ही जो संस्थाएं, परमुक सामाजिक संस्थ करता हैं, जो सिवा के काम में लगी हैं, आज यहां मिले हैं, और उन से मैं जैसे चुनाव के अंदरा पील करनी होती हो, पील की है, तो कि मुझे समय कम में लेगा, तो इसलिए सब इन संस्था के लोगों नो भी आशाव से लिए लाया है, कि यह स्वेम मनोहरलाल की घुमिक में और यहां मोट मांगेंगे